आप सभी छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं कक्षा आठवीं का जो आपका वैसे विज्ञान है उसके प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 प्रोजेक्ट कार्य खंडवा का संपूर्ण हल। और वो भी बहुत अच्छी राइटिंग से, बहुत अच्छे तरीके से आपको समझा देंगे, जिससे आप प्रोजेक्ट वर्क में 20 में से 20 नंबर लाओगे, आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा। ठीक है, तो अभी कभी वीडियो को लाइक कर लेना, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। यहाँ पर तो आपको पता ही है कैसे भरना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है, जो भी आपका नाम हो। जैसे आपका नाम होता है मान लो मनोज साहू, तो आप डाल सकते हैं यहाँ पर मनोज साहू। पिता का नाम डाल दीजिएगा, अपनी कक्षा डाल दीजिएगा और यहाँ पर शाला का नाम भी डाल दीजिएगा। उसके बाद ये वाले खंड आपके शिक्षक द्वारा वर्कशीट की जाँच कर भरा जाएगा। ठीक है, इसे आप कुछ नहीं करना। इसके बाद आप महत्वपूर्ण निर्देश भी पढ़ सकते हो। सभी विषयों की प्रोजेक्ट कार्य एक ही बुकलेट में है, तो आपको सबका करना है। इसके बाद हम देखें यहाँ से वर्कशीट पर कार्य प्रारंभ करें, यानी कि यहाँ पर से आपको उत्तर लिखना स्टार्ट करना है। तो खंड बा है आपका पहला क्वेश्चन, यहाँ पर देख सकते हो, पोलियो सुरक्षा अभियान एवं टीकाकरण अभियान से संबंधित जानकारी का अध्ययन करना। मतलब पोलियो से सुरक्षा अभियान जो होता है ना, जिसमें हम टीकाकरण करते हैं, पोलियो का टीका लगाते हैं, उससे संबंधित एक अभियान है, उसकी जानकारी देना है हमको। ठीक है, तो पूछकर सूची के रूप में लिखिए, तो आप हमसे भी पूछकर सूची के रूप में लिख सकते हो। वैसे आपको यहाँ पर दिया गया है, आपको बचपन में अनेक रोगों से बचाव के लिए विभिन्न प्रकार के टीके दिए होंगे, अपने माता पिता या अभिभावक से पूछकर सूची के रूप में लिखिए। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आपको क्रमांक दिया है, फिर आयु, फिर किस रोग से बचाव का टीका। तो आपको आयु में सबसे पहले लिख देना है, पहले वाले खंड में, पहले वाले लाइन में जन्म, ठीक है, और जन्म के सामने आपको लिखना है बीसीजी, यानी जन्म के समय हमें बीसीजी टीका लगता है, जो कि हो, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, मतलब जो टीबी रोग से बचाव के लिए होता है। ठीक है, जो टीबी रोग से बचाता है। आपको पहले में जन्म लिख के ये वाली लाइन लिख देनी है। इसके बाद जो आपका दूसरा कॉलम है, दूसरे वाले कॉलम में, दूसरे वाली लाइन में आपको लिखना है एक सही एक बटे दो। क्या लिखोगे आप, ऐसे देखना, एक सही, देखो अच्छे से बता देते हैं आपको। आपको दूसरी लाइन में लिखना है एक सही एक बटे एक बटे दो, इस टाइप से आपको लिख देना है दूसरे वाले में। और यहाँ पर लिख देना है ओपीवी पोलियो रोग से बचाता है। ठीक है, ओपीवी जो कि पोलियो रोग से बचाता है। कौन सा टीका लगता है, ओपीवी का। तीसरे वाले खंड में आपको लिख देना है तीन सही एक बटे दो माह है। यहाँ पर आपका लिखा भी हुआ है, आप देख सकते हो। ठीक है, तो तीसरे में लिखना आपको तीन सही एक बटे दो माह है। इसमें आपको आईपीवी का टीका लगता है जो कि पोलियो रोग से बचाता है। फिर आपको चौथे खंड में लिखना है फिर से तीन सही एक बटे दो माह, यहाँ पर आपको लिखना है P E N T A यानी कि पेंटा, ये कि काली खांसी से बचाता है। और पांचवा आपको लगाना है नौ सही एक बटे नहीं, यहाँ पर आपको नौ से ही लगाना, यहाँ आपको आपको लिखना है नौ से बारह, ठीक है। नौ से बारह मतलब नौ से बारह महीने के बीच में आपको जो टीका लगता है वो लगता है पीसीवी टीका, जो कि आपको निमोनिया एक रोग जो होता है उससे बचाता है। तो आपको कुल पाँच कॉलम में पाँचों नाम लिख देने हैं। इसके बाद जो आपका सेकेंड क्वेश्चन है यहीं पर, वो है संचरणीय रोग किसे कहते हैं, ठीक है। तो आपको बता दें ऊपर ऊपर से कि ऐसे रोग जो फैलते हैं, जैसे कोरोना जो है वो फैलता है, उस प्रकार के रोग को हम संचरणीय रोग कहते हैं, जो कि एक से दूसरे व्यक्ति में फैले। तो यहाँ पर आप उत्तर देख सकते हो सिंपली, उत्तर में आपको डालना है संचरणीय रोग वे रोग होते हैं जो रोगी व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में संचारित होते हैं। ये संक्रामक रोग हैं जो बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, कवक आदि के द्वारा उत्पन्न होते हैं।
का है? सुमा खुला तो धरो है।
आपको यहाँ पर इस सेम टू सेम उतार देना है। इसके बाद जो आपका थर्ड क्वेश्चन है आगे, वो है पल्स पोलियो अभियान क्या है, ठीक है।
घाम नहीं खुले आज।
इसमें आपको उत्तर डालना है थर्ड वाले में, और इसमें लिखना है इस कार्यक्रम के तहत पाँच वर्ष के कम आयु के सभी बच्चों को पोलियो समाप्त होने तक हर वर्ष दिसंबर और जनवरी माह में ओरल पोलियो टीका की दो खुराक दी जाती हैं, ठीक है। ये आपको थर्ड वाले क्वेश्चन का आंसर लिख देना है और सेकंड वाले का आपने यहाँ पर देख ही लिया होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो फोर्थ क्वेश्चन है वो था पोलियो का टीका वर्तमान में किस प्रकार दिया जाता है तथा 20 वर्ष पूर्व इसे किस प्रकार दिया जाता था। मतलब आज के समय 2022 में हम किस प्रकार पोलियो का टीका कहते हैं, देते हैं, और आज से पूर्व 20 वर्ष पूर्व यानी कि 2002 में किस प्रकार ये टीका दिया जाता था। तो आपको उत्तर में लिखना है छात्रों, बिल्कुल बहुत आसान है, आप बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही उतार देना, ठीक है। और अभी के अभी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, नीचे भी लाइक की बटन है, अभी के अभी लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो जिससे उनकी भी हेल्प हो पाए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर लिखना है पोलियो का टीका वर्तमान में ओरल वैक्सीन के समय यानी कि यह जन्म के समय दिया जाता है, ओरल वैक्सीन जन्म के समय दिया जाता है तथा 20 वर्ष पूर्व इसे ड्रॉप के रूप में दो बूंद पिलाई जाती थी, यानी कि 2002 में 20 पूर्व इसे ड्रॉप के रूप में दिया जाता था और आज वैक्सीन, वैक्सीन यानी कि सूजी टीका, जैसे कि हमें लगता है कोरोना में, वैसी वैक्सीन के रूप में आज दिया जाता है। और पहले हमें दो टॉनिक की बूंद जैसे पिलाया जाता था, ठीक है। आपको स्टेप से लिख देना है। आपका पांचवा क्वेश्चन है छात्रों यहीं पर, क्या घरेलू मक्खी भी रोगवाहक का कार्य करती है? यदि हाँ तो यह किस प्रकार का रोग संचरण करती है? घरेलू मक्खी यानी जो आपके घर में मक्खी बन बनाती रहती हैं छोटी छोटी सी, वो हमारे घर में पाई जाने वाली यानी घरेलू मक्खी कहलाती हैं। अब पूछा है क्या वो रोगवाहक का कार्य करती हैं? रोगवाहक मतलब कि रोग का एक जगह दूसरी जगह तक फैलाना, मतलब कि यदि रोग मक्खी में है तो क्या वो दूसरी जगह भी फैला देगी। जैसे मानव में कोई कोरोना पॉजिटिव है तो वो कहीं और जाता है तो वो भी कोरोना पॉजिटिव हो जाता है जिससे मिलता है, मतलब वो भी कोरोना वाहक का, रोग वाहक का कार्य कर रहा है। तो मक्खी भी क्या रोग वाहक का कार्य करती है? यदि हाँ तो किस प्रकार का रोग संचरण करती है? तो आपको उत्तर में डालना है सिंपली, घरेलू मक्खी भी रोग वाहक का कार्य करती है, ठीक है, इतना डाल दीजिए। फिर मक्खी घर की रसोई में रखे किसी खाद्य पदार्थ पर यदि वह कई बार बैठती है, ठीक है, खाद्य पदार्थ खाने का भोजन, जैसे हम सब्जी चावल खाते हैं, दाल चावल खाते हैं, हमारा खाद्य पदार्थ है, ठीक है, पर यदि वह कई बार बैठती है और उठती है, बैठती है उठती है, तो वह उतनी ही बार अपना मल छोड़ती है। यहाँ पर क्या लिखा है, वह उतनी ही बार अपना, आपको लिखना है वह उतनी ही बार अपना मल छोड़ती है। क्या करती है? मल छोड़ती है। तो क्या होता है जब मल छोड़ती है तो वो मतलब क्या रोग वाहक का कार्य कर रही है ना। यदि मल छोड़ेगी, खाने में बार बार बैठेगी और फिर जब हम उसी खाने को खाएंगे तो हमारे अंदर बीमारी उत्पन्न होगी कि नहीं। तो इस प्रकार ये रोग वाहक का कार्य करती है। आपको उत्तर लिख देना है, ठीक है। आपको बिल्कुल यहाँ पर 10 में से 10 नंबर मिल जाएंगे, बिल्कुल 10 में से 10, बिल्कुल सेम टू सेम उतार देना, ठीक है। इसके बाद आपका दूसरा क्वेश्चन है, इसके बाद बूझो व पहेली का घर साला से लगभग 3 किलोमीटर दूर है। बूझो के पिताजी उसे प्रतिदिन मोटरसाइकिल से साला छोड़ने आते हैं व ले जाते हैं, तथा पहेली के पिताजी उसे प्रतिदिन कार से साला ले जाते हैं व ले आते हैं, आ, ले जाते हैं, लाते हैं व ले जाते हैं, ठीक है। तो बूझो के पिताजी को प्रतिदिन मोटरसाइकिल से साला आने व जाने में 1 से 2 लीटर पेट्रोल लगता है, जबकि पहेली के पिताजी को कार से प्रतिदिन साला आने व जाने में 2 लीटर डीजल लगता है, ठीक है। तो आपको बताना है, पहला क्वेश्चन है, अपने आप अपने माता-पिता व अभिभावक की सहायता से पूछकर निम्न तालिका को पूर्ण करें। तो यहाँ पर क्रमांक दिए हुए हैं आपको, हाँ, और उसके बाद आपको सेकेंड है, बूझो के पिता के द्वारा कुल व्यय पेट्रोल और पहेली के पिता के द्वारा कुल व्यय पेट्रोल।
है नहीं भाई।
तो आपको एक सप्ताह में बूझो वाले में लिख देना है 3.5 लीटर, ठीक है, बिल्कुल सेम टू सेम आप उतार दीजिएगा, बिल्कुल भी कुछ अलग अपने मन से मत लिखिएगा। और पहेली के पिता द्वारा लिख देना आपको 14 लीटर, ठीक है, क्योंकि वो कार में जा रहे हैं और 3 किलोमीटर जा रहे हैं तो उन्हें कैसा लगता है 14 लीटर। फिर आपको फरवरी 2021 में क्या डालना है, अट्ठाईस गुणित एक बटे दो बराबर चौदह लीटर, और यहाँ पर डालना है अट्ठाईस गुणित दो बराबर छप्पन लीटर, ये आपका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आपका दूसरा क्वेश्चन है, वर्तमान में 1 लीटर पेट्रोल का कुल मूल्य खालिस्तान रुपए है, तो बूझो के पिता द्वारा एक सप्ताह में कुल कितनी राशि का पेट्रोल खर्च होगा। तो यहाँ पर एक सौ आठ रुपये लीटर है अभी, तो आपको एक सौ आठ रुपये लीटर डाल देना है और फिर यहाँ पर तीन दशमलव पाँच गुणित एक सौ आठ कर देना है, तो आपका उत्तर आएगा कितना, तीन सौ अठहत्तर रुपये। तीसरा क्वेश्चन है आपका, वर्तमान में, अच्छा ये तो हमने, हाँ इसे भी करना है, वर्तमान में एक लीटर डीजल का कुल मूल्य, वहाँ पर पेट्रोल पूछा था हमसे, ठीक है, यहाँ पर पेट्रोल है और यहाँ पर डीजल है, डीजल का कुल मूल्य एक सौ दस रुपये है, तो पहेली के पिता द्वारा एक माह में कुल कितनी राशि का डीजल खर्च होगा? तो आपको लिखना है एक माह में डीजल बराबर छप्पन लीटर रुपए का है, तो एक माह में खर्च छप्पन लीटर लगता है ना उसे, तो छप्पन गुणे एक सौ दस यानी कि छः हज़ार एक सौ दस रुपये का लगेगा, ठीक है। इसके बाद जो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है वो लिखना है चौथा, वायु प्रदूषण के कोई दो कारण लिखिए। तो यहाँ पर आपको उत्तर डालना है और पहला डालना है वनों की अंधाधुंध कटाई और दूसरा डालना है परमाणु परीक्षण, ठीक है। वायु प्रदूषण के दो प्रमुख कारण हैं, आपको ये दोनों डाल देना है, ठीक है। कि वनों की अंधाधुंध कटाई होगी तो आपकी क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड कौन मतलब कहाँ जाएगी, वो तो फैलेगी ना, ऑक्सीजन कम आएगी, तो क्या वायु प्रदूषण होगा, आपने सुना ही होगा। और परमाणु परीक्षण मतलब क्या होता है, बहुत सारी जहरीली गैस निकलती हैं तो उससे भी वायु प्रदूषण होता है। या आप लिख सकते हो चूल्हे में खाना बनाना, अपने मन से यदि चाहो तो वहाँ के आप तो ये लिख सकते हो, ये भी सही है, या कूड़े कचरे को जलाना। लास्ट क्वेश्चन आपका पांचवा, ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोतों के नाम लिखिए। तो उत्तर डालना है और पहला लिखना है सौर ऊर्जा, दूसरा पवन ऊर्जा, ठीक है, तीसरा लिखना है जलीय ऊर्जा, पांचवा जैव ईंधन आदि, सॉरी चौथा जैव ईंधन आदि। ये आपके नवीकरणीय स्रोत हैं। तो छात्रों आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना यार, अभी कभी बिल्कुल वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिससे हम आपको इस टाइप की और भी वीडियो देते रहे और जल्दी आपको खंड आ जो है, खंड आ की वीडियो भी मिल जाएगी, ठीक है। तो जब तक के लिए वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। Thanks for watching guys.